शिव बाबा याद है ना? बुद्धी में जब यह चक्र फिरता रहेगा तब ही कहेंगे स्वदर्शन चक्रधारी दिन रात अंदर में यह सिम्रन चलते रहना चाहिए कि जो बेहद का बाप नौलेजफुल है वे स्वियम आकर हमको पढ़ाते हैं अंदर में यह ग्यान डांस चलता रहे तो तुम्हें बहुत खुशी रहेगी वेह बाप जो तुमको इतनी वंडर्फुल नई नई बाते सुनाते हैं उनको तो कितना याद करना चाहिए फिर बाब ने कहा तुम्हें सारा दिन यह ख्यालात चलने चाहिए कि औरों को भी यह नौलेज कैसे मिले कैसे सब को बाप का परीचे दे बाप समान तुम ब्राह्मन बच्चों को भी सब पर उपकार करना है अर्थात जो बिलकुल ही अंजान है उन्हें इश्वरिय ज्यान दे कर सदा सुखी बनाना है सब को रावन के पंजे से छुडाने की सेवा करनी चाहिए और लास्ट में बाबा ने कहा जहां सर्विस हो सक वहां कैसे भी करके प्रबंद करना चाहिए इसमें कुछ पूछने की दरकार नहीं है हां किसी से कुछ मांगना नहीं चाहिए मांगने से कभी सेवा में जोर नहीं भड़ता सेवाधारी बच्चों की हुंडी बाप खुद ही भड़ देते हैं तुम्हें तो सच्चे दिल व और निश्वार्थ भाव से सेवा करते रहना है और अब सुनते हैं महवाख्यों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे विश्व की सभी आत्माई अंजान और दुखी हैं आप उन पर उपकार करो बाप का परीचे देकर खुशी में लाओ उनकी आंखे खोलो प्रश् किसी भी सेंटर की वृधी का आधार क्या है उत्तर निश्वार्थ सच्चे दिल की सेवा तुम्हें सर्विस का सदा शोक रहे तो हुंडी भड़ती रहेगी जहां पर सर्विस हो सकती है वहां प्रबंद करना चाहिए मागना किसी से भी नहीं है मागने से मरना भला आपे ही सब कुछ आएगा तुम बाहर वालों की तरह चंदा इकठा नहीं कर सकते मागने से सेंटर जोर नहीं भरेगा इसलिए बिगर मांगे सेंटर को जमाओ ओम श्यांती रुहानी बच्चे यहां बैठे हैं बुद्धी में यह ज्यान है कैसे शुरू में हम उपर से आते हैं जै अभी तुम बच्चे समझ से हो अवतार आदी जो कुछ दिखलाते हैं वे सब रौंग है अभी तुम समझ से हो हम आत्में असल में कहां की रहने वाले हैं कैसे उपर से फिर यहां आते हैं कैसे 84 जन्मों का पार्ट बजाते पतित बनते हैं अभी फिर बाप पवित्र बनात यह तो जरूर तुम स्टुडेंट्स की बुद्धी में होना चाहिए 84 का चक्र हम कैसे लगाते हैं यह स्मृती में रहना चाहिए बाप ही समझाते हैं तुम कैसे 84 जन्म लेते हो कल्प की आयू को लंबा चोड़ा टाइम देने कारण इतनी सहज बात भी मनुष्य समझते न नहीं इसलिए blind faith कहा जाता है जो भी और धर्म हैं वे कैसे सापन होते हैं यह भी तुम्हारी बुद्धी में हैं तुम जानते हो पुनरजनम लेते लेते पार्ट बजाते बजाते अभी अंत में आकर पहुँचे हैं अब फिर वापिस जाते हैं यह knowledge तुम बच्चों को ही ह दुनिया में और कोई भी यह knowledge नहीं जानते हैं कहते भी हैं 5000 वर्ष पहले paradise था प्रन्तु वे क्या था यह नहीं जानते हैं जरूर आदीशनातन देवी देवताओं का राज्य था प्रन्तु यह बिलकुल नहीं जानते तुम समझ से हो हम भी पहले कुछ नहीं जानते थे और धर्म वाले ऐसे थोड़े ही हैं कि अपने धर्म स्थापक को नहीं जानते तुम अभी जानकार knowledgeable बने हो बाकी सारी दुनिया अंजान हैं हम कितने समझदार बने थे फिर अब बेसमझ अंजान हो गए हैं मनुष्य होकर अथ्वा actors होकर हम नहीं जानते थे नौलिज का प्रभाव देखो कैसा है यह तुम ही जानते हो तो बच्चों को अंदर में कितना गदगद होना चाहिए जब धारना हो तब ही अंदर में वह खुशी आए तुम जानते हो हम शुरु शुरु में कैसे आए फिर कैसे शुद्र कुल से ब्रहमन कुल में ट्रांसफर हुए यह सुरुष्टी का चक्र कैसे फिड़ता है सो तुम्हारे सिवाए दुनिया में कोई जानता नहीं है अंदर में यह ग्यान डांस होना चाहिए बाबा हमको कितनी वंडर्फुल नौलेज देते हैं जिस नौलेज से हम अपना वर्षा पाते हैं लिखा हुआ भी है इस राज योग से मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ परन्तु कुछ समझ में नहीं आता था अभी बुद्धी में सारा राज आ गया है हम शुद्र से अब सो ब्राहमन बनते हैं यह मंत्र भी बुद्धी में हैं हम सो ब्राहमन फिर देवता बनेंगे फिर हम उतरते उतरते नीचे आते हैं कितना पुनरजनम लेते चक्र लगाते हैं यह नौलेज बुद्धी में रहने कारण खुशी भी रहनी चाहिए औरों को भी यह नौलेज कैसे मिले कितने ख्यालात चलते रहते हैं कैसे सब को बाप का परीचे दे तुम ब्राहमन कितना उपकार करते हो बाप भी उपकार करते हैं ना जो बिलकुल ही अंजान है उन्हो को सधा सुखी बनाए आखे खोलें, खुशी होती है ना, जिनको सर्विस का शोक रहता है, उन्हों को अंदर में आना चाहिए, बहुत खुशी होनी चाहिए, हम आतमाइं कहां की रहने वाली है, फिर कैसे आती हैं पार्ट बजाने, कितने उच बनते हैं फिर कैसे नीचे आते हैं फिर रावन राजे कब शुरू होता है यह अभी बुद्धी में आया है भक्ती और ज्यान में रात दिन का फर्क है शुरू से भक्ती किसने की है तुम कहेंगे पहले पहले हम आए तो बहुत सुख देखा फिर हम भक्ती करने लगे पुजे और पुजारी में कितना रात दिन का फर्क है तुम्हारे पास अभी कितना ज्यान है खुशी होनी चाहिए न कैसे हमने चुरासी का चक्र लगाया है कहां चुरासी जन्म, कहां चुरासी लाख इतनी चोटी सी बात भी किसके ध्यान में नहीं आती है लाखों वर्ष की भेट में तो यह एक दो रोज के बराबर हो जाता है अच्छे अच्छे बच्चों की बुद्धी में यह चक्र फिरता रहता है तब ही कहा जाता है स्वदर्शन चक्रधारी सत्युग में यह नौलेज होती नहीं स्वर्ग का कितना गायन है वहां सिर्फ भारत ही था जो था वह फिर बनना ही है बाहर से तो देखने में कुछ नहीं आता है साक्षतकार होता है तुम जानते हो यह पुरानी दुनिया अब खत्म होनी है फिर नंबर वार हम नई दुनिया में आएंगे आत्माई कैसे आती है पार्ट बजाने वह भी तुम समझ गए हो आत्माई ऐसे कोई उपर से उतरती नहीं है जैसे नाटक में दिखाते है आत्मा को तो इन आखों से कोई देख भी न सके आत्मा कैसे आती है, छोटे शरीर में कैसे प्रवेश करती है, बड़ा ही वंडर्फुल खेल है यह पढ़ाई इश्वरिय है, इसमें दिन रात ख्यालात चलने चाहिए हम एक बार समझ लेते हैं, जैसे की देख लेते हैं, फिर वर्णन करते हैं आगे जादू वले लोग बहुत चीजे निकाल दिखाते थे, बाप को भी जादूगर, सोदागर, रतनागर कहते हैं न, आत्मा में ही सारा ग्यान ठहरता है, आत्मा ही ग्यान सागर है भल कहते हैं परमात्मा ग्यान का सागर है, परंतू वह कौन है, कैसे वह जादूगर है, यह किसको भी पता नहीं है, आगे तुम भी नहीं समझ से थे, अभी बाप आकर देवता बनाते हैं अंदर में कितनी खुशी होनी चाहिए, एक बाप ही नौलेज़ फुल है, हमको पढ़ाते भी हैं, यह सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हूँ, यह दिन रात अंदर में सिम्रन चलना चाहिए, यह बेहद के नाटक का नौलेज़ सिर्फ एक बाप ही सुना सकते हैं, और कोई सुना न सके, बाबने देखा थोड़े ही है, प्रन्तु उनमें सारी नौलेज है, बाप कहते हैं, मैं सत्यूग तुरेता में तो नहीं आता हूँ, प्रन्तु नौलेज सारी सुनाता हूँ, वंडर लगता है न, जिसने कभी पार्ट ही नहीं लिया, वह कैसे बतलाते हैं, ब मैं एक ही बार आकर तुमको सुनाता हूँ, तुमने पार्ट बजाया, तुम जानते नहीं हो, और जिसने पार्ट ही नहीं बजाया है, वह सब सुनाते हैं, वंडर है न, हम जो पार्ट धारी हैं, हम कुछ नहीं जानते, और बाप में कितनी सारी नौलेज है, बाप कहते हैं मैं थोड़े ही सत्यूग त्रेता में आता हूँ जो तुमको अनुभव सुनाओं ड्रामा नुसार बिगर देखे अनुभव किये सारी नौलेज देते हैं कितना वंडर है मैं पार्ट बजाने आता ही नहीं और तुमको सारा पार्ट समझाता हूँ इसलिए ही मुझे नौलेजफुल कहते हैं तो बाप कहते हैं अब मीठे मीठे बच्चों अपनी उनती करनी हैं तो अपने को आत्मा समझो यह है खेल तुम फिर भी ऐसे ही खेल करेंगे देवी देवता बनेंगे फिर अंत में चक्र लगाए मनुष्य बनेंगे वंडर खाना चाहिए न बाबा में यह नौलेज कहां से आई उनका तो कोई गुरू भी नहीं ड्रामा नुसार पहले से ही उनमें पार्ट बजाने की नूद है इसको कुदरत कहेंगे न हर एक बात वंडर्फुल है तो बाप बैठ नई नई बाते समझाते हैं ऐसे बाप को कितना याद करना चाहिए चुरासी के चक्र को भी याद करना है यह राज भी बाबा ने ही समझाया है विराट रूप का चित्र कितना अच्छा है जो लक्ष्मि नारेण अथ्वा विष्णू का चित्र बनाते हैं वही दिखाते हैं हम कैसे चुरासी जनमों में आते हैं हम सोदेवता, फिर्षत्रिये, वैशे, फिर्षुद्र यह सिम्रन करने में क्या तकलीफ है बाप है नौलेजफुल कोई से पढ़ा थोड़े ही है नशास्रादी ही पढ़ा है बिगर कुछ भी पढ़े, बिगर गुरु किये इतनी सारी नौलेज़ बैट सुनाए ऐसा तो कभी देखा नही बाप कितना मीठा है भक्ति मार्ग में कोई किसको कोई किसको मीठा समझेंगे जिसको जो आता है उनकी पूजा करने लग पड़ते हैं बाबा बैट सब राज समझाते हैं आत्मा ही आनंद स्वरूप है फिर आत्मा ही दुख रूप छीची बन जाती है भक्ति मार्ग में तो कुछ भी तुम नहीं जानते थे मेरी कितनी महिमा करते हैं प्रन्तु जानते कुछ भी नहीं यह भी कितना वंडर्फुल खेल है यह सारा खेल बाबा ने समझाया है इतने चित्र सीड़ी आधी के कभी देखे भी नहीं थे अब देखते हैं, सुनते हैं तो कहते भी हैं यह ज्यान तो यथार्त रिती है प्रन्तु का महाशत्रु है इस पर जीत पानी है तो यह सुनकर ढिले पड़ जाते हैं तुम कितना समझाते हो समझ से ही नहीं कितनी मेहनत लगती है यह भी जानते हो कल्प पहले जिनोंने समझा था वही समझेंगे दैवी परिवार वाले जितने बनने वाले होंगे उनों को ही धार्ना होगी तुम जानते हो हम श्रीमत पर राजधानी सापन करते हैं बाप का डारेक्शन है औरों को भी आप समान बनाओ बाप सब ज्यान सुना रहे हैं तुम भी सुना रहे हो तो जरूर यह शिव बाबा का रत भी सुना सकता होगा प्रंतु अपने को गुप्त कर देते हैं तो शिव बाबा को ही याद करते रहो इनकी तो उपमा महिमा भी नहीं करनी है सर्व का सदगती दाता माया की जंजीरों से छुडाने वाला एक ही है बाब कैसे बैठ तुमको समझाते हैं यह तुम बच्चों के सिवाए और कोई को पता ही नहीं मनुष्य यह भी नहीं जानते कि रावन क्या चीज है हर वर्ष जलाते ही आते हैं एफिजी तो दुश्मन का बनाया जाता है ना तुमको अभी पता पड़ा है कि रावन भारत का दुश्मन है जिसने भारत को कितना दुखी कंगाल बना दिया है सभी पांच विकारों रूपी रावन के पंजे में फसे हुए हैं बच्चों को अंदर में यह आना चाहिए कैसे औरों को भी रावन से छुड़ाएं सर्विस हो सकती है तो प्रबंध करना है सच्चे दिल से निस्वार्थ भाव से सेवा करनी है बाबा कहते हैं ऐसे बच्चों की हुंडी मैं सकारता अर्थात भरता हूँ ड्रामा में नूद है सर्विस का अच्छा चांस है तो इसमें पूछने का भी नहीं रहता आपने कह दिया है सर्विस करते रहो मांगो कोई से भी नहीं मांगने से मरना भला आपे ही तुम्हारे पास आ जाएगा मांगने से सेंटर इतना जोर नहीं भरेगा बिगर मांगे तुम सेंटर जमाओ आपे ही सबाता रहेगा उसमें ताकत रहेगी जैसे बाहर वाले चंदा इकठा करते हैं ऐसे तुमको नहीं करना है मनुष्य को तो कभी भगवान नहीं कहा जाता ज्यान तो है बीज बीज रूप बाप बैट तुमको ज्यान देते हैं बीज ही नौलिश्फुल है न वह जड बीज तो वर्णन कर नहीं सकेंगे तुम वर्णन करते हो सब बातों को समझ सकते हो इस बेहत के जाड को कोई भी समझ से नहीं है तुम अनन्य बच्चे जानते हो नमबरवार पुरुशार्थनुसार बाप समझाते हैं माया भी प्रबल है कुछ सहन भी करना पड़ता है कितने कड़े कड़े विकार है अच्छे-च्छे सर्विस करने वालों को चलते-चलते ऐसी माया की चमाट लग जाती है कहते हैं हम तो गिर गए, सीड़ी उपर चड़ते चड़ते, नीचे गिर पड़ते हैं तो की कमाई सारी चट हो पड़ती हैं, दंड तो जरूर मिलना चाहिए बाप से प्रतिज्या करते हैं, बलड से भी लिख कर दिया, फिर भी गुम हो गए बाबा पक्का करने लिए देखते भी है इतनी युक्तियां करते हुए भी फिर दुनिया की तरफ चले जाते हैं कितना सहज समझाते हैं पार्ट धारी को अपने पार्ट कही सिम्रन करना चाहिए अपना पार्ट कोई भूल थोड़े ही सकता है बाब तो रोज रोज भिन भिन प्रकार से समझाते रहते हैं तुम भी बहुतों को समझाते हो फिर भी कहते हैं हम बाबा के समुख जाएं बाब का तो वंडर है रोज मुरली चलाते हैं वे हैं निराकार नाम रूप देश काल तो है नहीं फिर मुरली कैसे सुनाएंगे वंडर खाते हैं फिर पक्के होकर आते हैं दिल होता है ऐसा बाप वर्षा देने आए हैं उनसे मिले इस पहचान से आकर मिले तो बाप से ग्यान रत्न धारन कर सके शुरीमत को पालन कर सके अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्से नमस्से गुड मॉर्निंग धारना के लिए मुख्ये सार पहली पोइंट ग्यान को जीवन में धारन कर खुशी में गदगद होना है वंडर्फुल ग्यान और ग्यान दाता का सिमरन कर ग्यान डांस करना है दूसरी पोइंट अपने पार्ट का ही सिमरन करना है दूसरों के पार्ट को नहीं देखना है माया बड़ी प्रबल है इसलिए खबरदार रहना है अपनी उनती में लगे रहो सर्विस का शोक रखो वर्दान अच्छाई पर प्रभावित होने के बजाए उसे स्व्यम में धारन करने वाले परमात्मस नहीं भव अच्छाई पर प्रभावित होने के बजाए उसे स्व्यम में धारन करने वाले परमात्मस नहीं भव अगर परमात्मस नहीं बनना है तो बोड़ी कोंसेस की रुकावटों को चेक करो कई बच्चे कहते हैं यह बहुत अच्छाई आच्छी है इसलिए थोड़ा रहम आता है कोई का किसी के शरीर से लगाव होता तो कोई का किसी के गुणों वो विशेसाओं से लेकिन वे विशेसा व गुण देने वाला कोन कोई अच्छा है तो अच्छाई को धारन भले करो लेकिन अच्छाई में प्रभावित नहीं हो जाओ, न्यारे और बाप के प्यारे बनो, ऐसे प्यारे अर्थात परमातमस नहीं बच्चे, सदा सेफ रहते हैं स्लोगन, साइलेंस की शक्ती इमर्ज करो, तो सेवा की गती फास्ट हो जाएगी साइलेंस की शक्ती इमर्ज करो, तो सेवा की गती फास्ट हो जाएगी अच्छा, ओम शांती, बाबा को अत्ती प्रिय बच्चे कोन से हैं, जिनका स्थान बाबा ने अपने समीब फिक्स किया हुआ है जानने के लिए सुनते हैं, आज का अव्यक्त ज्यान होती झाल करें लिए से अव्यक्त ज्यान होती